गौरव चंदेल हत्याकाड आपको याद होगा उसमें कई सारे ग्रफ्तारियां भी हुई हैं मगर अभी भी कई सारे लोग ऐसे हैं जो कि फरार बताये जा रहे हैं दो आरूपी जो कि पुलिस के ग्रफ्त में हैं आज जिब कोट में सुनवाई हुई जिसमें उमेश और पूनम जिसे पुलिस रेमांड में आज कोट ने भेश दिया है मगर कहा यह जा रहा कि मुख्य आरूपी दरसल पूनम ही है जो कि आशू जाट की पत्ती बताई जा रही है दरसल मिर्ची गैंग के लोगों ने गौरफ चंदेल के हत्या के थी लूट पार्ट के बाद में बताया ऐसा आगया के हत्या कारण को अंजाम दिया था और इसी में पुलिस अपनी तफ्तीश को आगे बढ़ा रही है मगर कई सारे ऐसे हैं जो अभी भी गिरफ्त से पुलिस के बाहर है पुलिस इन दोनों से पूश्टाच के जरीए दरसल उन तक पहुँशना चाह रही है और यही वजह है कि आज कोट के साबने पुलिस ने रेमांट के अपिल के थी और कोट ने पुलिस की रेमांट के अपिल पर धान देते विए 14 दिनों के रेमांट में कोट ने भेश दिया और जिन लोगों ने गौरफ चंदेल के हत्या के थी बागी जो लोग फरार हैं उनके गरफतारी के लिए पुलिस अपनी करवाई को आगे बढ़ा रही है मगर पुलिस को फिलाल ये दो कामयाबी जो के गरफतारी के तोर पर सापने आई है ये एक बड़ी कामयाबी के तोर पर पुलिस इसमें देख रही है क्योंकि मिर्ची गायंग का सरगना अभी इस पूरे मामने में फरार बताए जा रहा है हाला कि अब इन 14 दिनों के भीतर भीतर जो पुलिस तफ्तीश करेगे इंट्रोगेशन करेगे उसमें क्या ऐसी चीज़े सापने आएंगे जिसके आधार पर इस पूरे गायंग को बस्ट करने में पुलिस कामयाब हो पाती है जैसा के पुलिस अपना दावा इस्वत करते भी दिख रही है मगर इतने दिन बेद गए हैं और इस बिश में अभी तक इस पूरे गैंग तक पहुँशने का जो दावा था पुलिस का अभी तक वो कामयाब नहीं हो सका है मगर जिस बेरहमी के साथ में गौरफ चंदेल के हत्या की गई और इसकी कुछी दिनों के बाद में उसकी कार एक लाकिस से बरामद होती है कुछ दिनों के बाद में उसका मुबाइल फोन बरामद होता है और सवाल ऐसे भी उठे पुलिस ने जो त्योरी दी के आखिर जब मकसद हत्या का लूट पाट था तो फिर गौरफ की कार और गौरफ का मुबाइल फोन लूटे रे लेकर के क्यो नहीं गए